Hello dear students, once again welcome you all in the another session of matrices and determinant. तो इस चैप्टर के लास्ट पार्ट में अपन पढ़ चुके हैं इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स। तो इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स ये two by two matrix as well as three by three इसके लिए किस तरह से फाइंड आउट किया जाता है ये तो कल की क्लास में अपन पढ़ ही चुके हैं। सिंपल ये फॉर्मूला कौन सा यूज किया जाता है यहाँ पे for finding the inverse of a matrix, एक ही आपको फॉर्मूला याद करना है, that is adjoint of A upon determinant of A. ठीक है, ये फॉर्मूले के सहारे आप चाहे वो टू बाय टू मैट्रिक्स रहे या फिर थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स रहे, आप इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर वो टू बाय टू मैट्रिक्स है तो उसका इनवर्स फाइंड आउट करना कोई बड़ी बात नहीं है। With the help of short trick आप एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स फाइंड आउट कर सकते हैं और डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो फाइंड आउट करते ही आएगा। ठीक है, उसके सहारे टू बाय टू के लिए तो ओरली आपका आंसर आ जाएगा, बट फॉर थ्री बाय थ्री थोड़ा सा कैलकुलेशन ज्यादा है। इसमें three by three means nine elements रहेंगे, नौ एलिमेंट्स के कोफैक्टर फाइंड आउट करना, फिर कोफैक्टर मैट्रिक्स बनाना और उस कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज लेके आपको एडजॉइंट मैट्रिक्स मिलेगा, राइट। और उस, उस जो एडजॉइंट मैट्रिक्स मिलेगा उसी को आप डिनो-, आ, डिटर्मिनेंट ऑफ ए के साथ डिवाइड करेंगे तो आपको ए इनवर्स मिल जाएगा। बट ए इनवर्स निकालने के लिए, ए इनवर्स मीन्स कोई भी मैट्रिक्स का इनवर्स निकालने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन यही रहेगी कि वो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर होना चाहिए। इसीलिए सबसे पहले स्टेप अपनी यही रहेगी कि उसका डिटर्मिनेंट अपन कैलकुलेट करेंगे। अगर determinant is equal to zero आ रहा है मीन्स वो मैट्रिक्स सिंगुलर मैट्रिक्स कहलाएगा, तो उसका डिटर्मिनेंट, सॉरी, उसका इनवर्स ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो इसीलिए एक डेफिनेशन अपन देख चुके हैं, एक नई टर्मिनोलॉजी देख चुके थे, that is invertible matrix, non invertible matrix. तो इन्वर्टिबल मैट्रिक्स किसे कहा जाएगा? एक ऐसा मैट्रिक्स जिसका इनवर्स पॉसिबल है, इन, जिसका इनवर्स अपन निकाल सकते हैं, उस मैट्रिक्स को अपन इन्वर्टिबल मैट्रिक्स बोलेंगे। और नॉन इन्वर्टिबल मैट्रिक्स कौन सा रहेगा? एक ऐसा मैट्रिक्स जिसका इनवर्स पॉसिबल ही नहीं है, उसका इनवर्स, उसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता है, तो ऐसे मैट्रिक्स को अपन बोलेंगे non invertible matrix. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा। इनवर्स ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर मैं लास्ट क्लास में भी बता चुका हूं कि question most of the time आते ही है, तो इसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए, how to find inverse. Okay, चलिए तो अभी इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए अपन इनवर्स के आज प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे और प्रॉपर्टीज के बेसिस पे जो क्वेश्चंस किस तरह से, जिस तरह से सॉल्व करना चाहिए वो अपन क्वेश्चंस देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हाँ, ये लास्ट क्लास का क्वेश्चन था, तो सबसे पहले तो ये क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो लास्ट क्लास में मैंने ये क्वेश्चन आपको दिया तो था, hope so most of the लोगों ने इसे ट्राई किया होगा, बट ये क्वेश्चन बताने के पीछे मकसद यही है कि यहाँ पे देखिए दो मैट्रिक्स है, उसका मल्टीप्लिकेशन करना है और simple is equal to means एक मैट्रिक्स आने वाला है। तो इसका इनवर्स मीन्स देखिए ये एक मैट्रिक्स है, उसका इनवर्स दिया हुआ है, मीन्स इस मैट्रिक्स का इनवर्स यहाँ पे है। तो देखिए जब तक के इसका इनवर्स अपन फाइंड आउट नहीं करते तब तक के ये दोनों मैट्रिक्स को आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। बस इसी यही पॉइंट मुझे बताना था और यही बताने के लिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है फिर से। देखिए अगर आप ये डायरेक्टली अगर मल्टीप्लिकेशन करते होंगे तो ये रॉन्ग है, ये ध्यान में रखिए। ये एक सिंपल मैट्रिक्स है, ये टू बाय टू मैट्रिक्स जिसका इनवर्स फाइंड आउट करना है सबसे पहले। तो अपना पहला टास्क यही होना चाहिए कि ये जो मैट्रिक्स है इसका इनवर्स फाइंड आउट करना। ओके, चलिए तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पे सबसे पहले इसका इनवर्स फाइंड आउट करेंगे। तो टू बाय टू मैट्रिक्स है तो कोई बड़ी बात नहीं है, जल्दी हो जाएगा। Minus tan theta by two one, ठीक है। इसका इनवर्स क्या हो जाएगा, इसका इनवर्स क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो इसका मैं डिटर्मिनेंट ले लेता हूं नीचे, तो डिटर्मिनेंट क्या आएगा, one, one multiplied by one, one minus tan square theta by two, ठीक है। One minus tan square theta by two क्या होता है, सॉरी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, that is one plus tan square theta by two. और one plus tan square theta by two अगर आप ट्रिग्नोमेट्रीज की आइडेंटिटी अगर आपको याद होगा तो simple secant square theta is equal to one plus tan square theta, ये आइडेंटिटी आपने देखा होगा। अब देखिए यहाँ पे थीटा है तो यहाँ पे थीटा कंसीडर किया हूं। अब अगर मैं कंसीडर करता हूं secant square theta by two is equal to, तो ये हो जाएगा one plus tan square theta by two. ध्यान रखिए यहाँ पे जो एंगल रहेगा वही एंगल यहाँ पे कंसीडर रहेगा, ठीक है, वो आइडेंटिटी वही रहेगी। तो ये कोई भी एंगल के लिए अप्लीकेबल है, इसलिए तो अपन आइडेंटिटी बोल रहे हैं इसको, ठीक है। तो देखिए one minus of minus plus tan square theta by two, तो one plus tan square theta by two ये आ जाएगा secant square theta by two. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और नेक्स्ट इसका एडजॉइंट, ठीक है, एडजॉइंट टू बाई टू के लिए सिंपल इसका डायगोनल एलिमेंट अपन स्वैप कर लेंगे, तो स्वैप करके भी वही मिलने वाला है। नेक्स्ट जो नॉन डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं उनका अपन साइन चेंज करते हैं, तो ये प्लस है तो ये minus tan of theta by two, और ये माइनस है तो ये हो जाएगा tan of theta by two, ठीक है। तो ये हो गया इसका इनवर्स। अभी देखिए ये मैट्रिक्स और इसके साथ इसका इनवर्स मतलब ये अभी अपन मल्टीप्लाई कर सकते हैं। चलिए तो now multiplication में ये मैट्रिक्स लिख लेता हूँ, ये जो डिवाइड वाला फैक्टर है ये इस साइड ले लेता हूँ मैं, one upon secant square theta by two, ठीक है। पहला मैट्रिक्स कौन सा है, one minus tan theta by two, यहाँ पे tan theta by two और यहाँ पे वन। नेक्स्ट मैट्रिक्स कौन सा मिला है, one minus tan theta by two, next tan theta by two और फिर वन, ठीक है। इसको आगे अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो one upon one upon secant square theta by two as it is रहेगा, ये एज it is रहेगा। फिर जो मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करेंगे अपन, ये टू बाई टू मैट्रिक्स आने वाला है। सिंपल मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन तो तभी पॉसिबल है जब उसका पहले इसका पहले इसका कॉलम और दूसरे इसके रो अगर ये सेम रहेंगे तो ये मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। तो यहाँ पे टू बाई टू मैट्रिक्स दोनों है तो ये सेम ही है और इसका आने वाला जो रिजल्टेंट रहेगा उसका भी ऑर्डर टू बाई टू रहने वाला है। चलिए तो मल्टीप्लिकेशन किस तरह से करेंगे, one one minus tan square theta by two, तो ये हो जाएगा one minus tan square theta by two, ठीक है। नेक्स्ट पहली रो सेकंड कॉलम, तो minus tan theta by two minus tan theta by two, तो ये आ जाएगा minus two times tan of theta by two, ठीक है। नेक्स्ट आगे ये second row tan theta by two multiplied by one और ये tan theta by two multiplied by one और ये फिर से वही आएगा, मतलब two times tan theta by two. Next second row second column minus tan square theta by two हो जाएगा और वन, तो one minus tan square theta by two. आप बोलेंगे sir one minus tan square theta by two इसका secant square theta by two क्यों नहीं लिख रहे, तो इनके बीच में प्लस होना चाहिए, इसके बीच में प्लस रहेगा तो वो आइडेंटिटी है, इसमें माइनस है तो ये आइडेंटिटी नहीं रहेगी, ठीक है। सिंपल ये जो है one upon secant square theta by two ये बाहर है, ये स्केलर क्वांटिटी मानेंगे अपन, अगर इसके मल्टीप्लाई करते तो ईच एंड करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को हो जाएगा, तो ये डिवीजन में है तो हर एक एलिमेंट का डिवीजन हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा बड़ा मैट्रिक्स लिखता हूं मैं। हाँ, सबसे पहले one upon secant square theta by two, ये हो जाएगा cos square theta by two minus tan square theta by two upon secant square theta by two, ठीक है। तो tan square मतलब sine square theta by two upon cos square theta by two upon secant square मतलब वन अपॉन कॉस स्क्वायर, तो cos square cos square cancel हो जाएगा, बचेगा यहाँ पे sine square theta by two. Hope so आपको ओरली ये समझ में आ रहा होगा। Next one upon secant square theta by two multiplied by two tan theta by two. अब देखिए ये होता है tan theta by two means sine theta by two upon cos theta by two. ये मैं करके ही दिखाता हूं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। Two tan theta by two multiplication में आएगा, यहाँ पे डिवीजन में secant square theta by two, ठीक है। तो टू टैन मतलब क्या हो जाएगा, sine theta by two upon cos theta by two multiplication में सेकेंड स्क्वायर है, ठीक है। तो वन अपॉन कॉस मतलब यहाँ पे आ जाएगा cos square theta by two, ठीक है। सेकेंड मतलब वन अपॉन कॉस और वन अपॉन डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर मतलब न्यूमरेटर में चला जाएगा, ये एक और एक पार्ट कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पे two sine theta by two cos of theta by two, two sine theta cos theta, two sine theta cos theta, ये फॉर्मूला होता है साइन टू थीटा का, साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है। तो sine two theta, sine two ये है एंगल थीटा बाई टू, ठीक है। तो साइन ऑफ थीटा आ जाएगा आंसर, ठीक है, sine of theta. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये माइनस के साथ है इसलिए माइनस साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे नीचे, तो ये आपको खूब समझ में आ रहा होगा। अच्छा नेक्स्ट यहाँ पे है two tan theta by two upon secant square theta by two, तो जस्ट एज it is है, सिंपल यहाँ पे माइनस था तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा साइन थीटा, यहाँ पे प्लस के साथ आ जाएगा साइन थीटा, बाकी कैलकुलेशन तो सेम ही है। Next one minus tan square theta by two upon secant square theta by two, तो सेम ये इस टर्म के समान होगा। तो यहाँ पे मैं बताता हूँ, cos square theta by two minus sine square theta by two ये हो जाएगा। अब देखिए एक और फॉर्मूला आपको ध्यान रखना पड़ेगा, cos square, cos square theta minus sine square theta, ये ट्रिग्नोमेट्री में होता है कॉस ऑफ टू थीटा। आप फॉर्मूला अच्छे से लिख कर रखिए, ठीक है। अब यहाँ पे है थीटा बाई टू, यहाँ पे है थीटा बाई टू, किस तरह से दिया हुआ है, cos square theta by two minus sine square theta by two, तो ये हो जाएगा cos of two theta by two हो जाएगा और ये टू टू कैंसिल होकर कॉस थीटा आएगा, राइट। तो अपना ये आंसर बन जाएगा। होप सो आपको ये समझ में आ रहा होगा कैलकुलेशन।
तो क्या आने वाला है, कॉस थीटा। तो सिंपल यहाँ पे आएगा कॉस थीटा, यहाँ पे आ रहा है माइनस साइन थीटा, यहाँ पे आ रहा है साइन थीटा और <coughs> यहाँ पे कॉस थीटा। तो ये अपना आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है इसमें डायरेक्टली इनवर्स दिया हुआ है, इसीलिए डायरेक्ट अपन मल्टीप्लिकेशन नहीं कर सकते। सबसे पहले इसका इनवर्स फाइंड आउट करेंगे और जो इनवर्स आता है उसके साथ इसका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। तो ठीक इसी वे से अपन ने किया है, इसी वे से अपन ने सॉल्व किया है। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा और इस वे से आपने सॉल्व भी किया होगा, ऐसी मैं आशा अपेक्षा करता हूं। चलिए नेक्स्ट, अभी आज का ये अपना टॉपिक है, that is properties of inverse of matrix. ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये टॉपिक, सबसे पहली प्रॉपर्टी, पहली प्रॉपर्टी है every invertible matrix possess a unique, unique inverse. Possess की स्पेलिंग आप चेक कर लेंगे, एक डबल एस एक एस ज्यादा हो गया इसमें। Every invertible matrix possess a unique inverse. तो आपको पता है एक कोई भी एक मैट्रिक्स अगर कंसीडर करते हैं, वो अगर नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो उसका इनवर्स अपन फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, तो ध्यान में रखें कोई भी अगर एक मैट्रिक्स है उसका इनवर्स अगर पॉसिबल है तो वो जो इनवर्स आएगा वो हमेशा यूनिक रहेगा। एक मैट्रिक्स के लिए एक ही इनवर्स है, ऐसा कोई पॉसिबल नहीं कि उसके मल्टीपल इनवर्स आ सकते हैं, ऐसा कभी भी कभी नहीं होगा। एक मैट्रिक्स है, उस पर्टिकुलर मैट्रिक्स अगर नॉन सिंगुलर है तो उसका इनवर्स तो एग्जिस्ट है और जो इनवर्स आएगा वो हमेशा यूनिक रहेगा, वो एक ही मैट्रिक्स रहेगा, ये ध्यान में रखिए। क्लियर? तो प्रॉपर्टी नंबर वन वही बोल रही है। प्रॉपर्टी नंबर टू क्या है? ए इनवर्स का इनवर्स is equal to ए। तो ठीक आप ध्यान में रखेंगे, काफी बार यूज होने वाली प्रॉपर्टी है। जैसे ए इनवर्स, कोई भी इनवर्स मैट्रिक्स आपको पता है, उसका इनवर्स अगर कैलकुलेट करते हैं तो डेफिनेटली आपको ओरिजिनल मैट्रिक्स मिल जाएगा, that is a. तो ध्यान में रखिए property number second, that is A inverse का इनवर्स यह हमेशा ए होता है। ठीक है, वही मैट्रिक्स मिलने वाला। Property number third, if A is invertible matrix then determinant of A inverse, इसी को अपन लिख सकते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए का इनवर्स। ठीक है, अब ध्यान में रखिए ये किस तरह से पॉसिबल है, ये किस तरह से पॉसिबल है, आगे भी इस, इसको लिखा है determinant of A inverse is equal to one upon determinant A. Means कोई एक मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है, कोई एक मैट्रिक्स दिया हुआ है ए, ठीक है, इसका इनवर्स अगर मैं सॉरी इसका डिटर्मिनेंट अगर मैं कैलकुलेट करता हूं, हाँ, कोई एक मैट्रिक्स ए मैं अगर कंसिडर करता हूँ, ठीक है, ये अगर मॉड में इसका डिटर्मिनेंट अगर मैं कैलकुलेट करता हूँ, इसका डिटर्मिनेंट, तो सिंपल जो भी वैल्यू आ रही, ध्यान में रखिए, जो भी वैल्यू आ रही है इसकी वो वैल्यू अपन कंसिडर करेंगे। नेक्स्ट इसका इनवर्स निकालूँगा मैं, इसका इस मैट्रिक्स ए का इनवर्स निकालूँगा और उस मैट्रिक्स जो इनवर्स आएगा उसका, उसका अगर डिटर्मिनेंट निकालता हूँ तो एग्जैक्टली ध्यान में रखिए ये उतना ही आता है वन अपॉन इसका डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो इसी वजह से अपन इसी को लिखेंगे A inverse is equal to determinant of A inverse. इसको अगर मैं ऊपर लेकर जाता हूँ तो ये आ जाएगा, तो ये बन जाएगी property number third. If A is invertible matrix then determinant of A inverse is equal to determinant of A उसका इनवर्स, इसी को अपन लिख सकते हैं determinant of A inverse is equal to one upon determinant of A. This one is the property number third, काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये ध्यान में रखिए। क्लियर है? होप सो आपको समझ में आ रही होगी। Property number third. Next property number fourth, that is reversal law. If A and B are invertible matrices of the same order, then AB is invertible. ठीक है, AB invertible रहेगा and AB inverse अगर मैं कैलकुलेट करता हूं, AB inverse, तो डेफिनेटली आंसर मेरा रिवर्स ऑर्डर में आएगा। Just similar type of property अपन ट्रांसपोज की पढ़ चुके हैं। अगर AB whole transpose अगर है तो रिवर्स ऑर्डर में जाते हैं, that is B transpose multiplied by A transpose. Exactly वही प्रॉपर्टी अपन इनवर्स के लिए भी पढ़ेंगे। अगर A B whole trans whole inverse है, ए बी होल इनवर्स अगर है तो ये बन जाएगा बी इनवर्स ए इनवर्स। अगर यही प्रॉपर्टी ये दो के लिए बताया है यहाँ पे, अगर मान के चलो यहाँ पे तीन मैट्रिक्स अपन कंसिडर करते हैं ए बी सी, तो A B C whole inverse अगर रहेगा, A B C whole inverse, that is A B C whole inverse, तो ये अकॉर्डिंग टू द रिवर्सल क्या हो जाएगा, सबसे पहले सी इनवर्स आएगा, बाद में बी इनवर्स आएगा, बाद में ए इनवर्स, तो ये रिवर्स ऑर्डर में जाएगा, रिवर्स ऑर्डर में रहेगा, ये ध्यान में रखिए। Exactly similar, exactly similar that of transpose of a matrix, exactly similar to that of the transpose of a matrix, ध्यान में रखिए। Clear? If next property, if A is an invertible square matrix then A transpose is also invertible and A transpose का inverse is equal to A inverse का ट्रांसपोज। सिंपल।
अगर ए अगर इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है मींस उसका इनवर्स पॉसिबल है, सिंपल। तो अगर उसका ट्रांसपोज अगर निकालते हैं ए ट्रांसपोज, तो ये भी हमेशा इन्वर्टिबल रहेगा, ये ध्यान में रखिए। प्रॉपर्टी एक बार फिर से बता रहा हूं मैं, अगर मैट्रिक्स ए, मैट्रिक्स ए अगर इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है तो उसका ट्रांसपोज मींस ए ट्रांसपोज ये भी इन्वर्टिबल रहेगा। इसी को अपन लिख सकते हैं जैसे ए ट्रांसपोज, इसका अगर मैं इनवर्स निकालता हूं तो सबसे पहले, सबसे पहले मैं अगर इनवर्स निकालू और उसका ट्रांसपोज निकालू तो भी आंसर वही आता है, तो भी आंसर वही आता है। देखिए क्या बोला है मैंने, अपन सबसे पहले मैट्रिक्स ए का ट्रांसपोज करेंगे और उसका इनवर्स फाइंड आउट करेंगे, और सेकंड कंडीशन में क्या करेंगे, सबसे पहले मैट्रिक्स ए का इनवर्स निकालेंगे और उसको ट्रांसपोज करेंगे। अगर ऐसा करने से जो दो मैट्रिक्स मिलने वाले हैं वो हमेशा दो मैट्रिक्स सेम रहेंगे, वो हमेशा दो मैट्रिक्स सेम रहेंगे। इसीलिए अपन ये प्रॉपर्टी बोलेंगे कि ए ट्रांसपोज उसका inverse is equal to A inverse उसका ट्रांसपोज। कोई भी आप किस भी ऑर्डर में जाइए तो आंसर हमेशा सेम आने वाला है, ये ध्यान में रखिए, आंसर हमेशा सेम आएगा। ओके, होप सो आपको ये समझ में आ रहा होगा। चलिए ठीक है, next sixth property, if A is invertible matrix, if A is invertible matrix then A to the power k उसका whole inverse is equal to A inverse to the power k. Simple, ये प्रॉपर्टी लॉज ऑफ इंडाइसेस जो अपन बेसिक्स में पढ़ते हैं, लॉज ऑफ इंडाइसेस, उसी, उसी के accordingly A to the power m to the power n, उसी को मैं लिख सकता हूं A to the power n to the power m. Likewise this, सबसे पहले k तो उसका इनवर्स निकालेंगे या फिर उसका इनवर्स निकालो और टू द पावर k करो, आंसर हमेशा सेम आएगा, ये ध्यान में रखिए। हियर k, k क्या है तो कोई भी एक स्केलर रहेगा यहाँ पे, क्लियर। चलिए होप सो आपको ये छह प्रॉपर्टीज समझ में आ रही होगी। आगे और देखते हैं अपन property number seventh, if A is invertible matrix then K A inverse is equal to A inverse upon K. चलिए सबसे इंपॉर्टेंट, अब देखिए के ए, इसका मीनिंग क्या है, कोई भी एक मैट्रिक्स उसको सबसे पहले स्केलर से मल्टीप्लाई कीजिए तो एक स्केलर मैट्रिक्स बन जाएगा। हाँ सॉरी, स्केलर मैट्रिक्स नहीं बनेगा, स्केलर के साथ वो मल्टीप्लाई करेंगे तो जो ए मैट्रिक्स है वो स्केलर के साथ मल्टीप्लिकेशन वाला ही मैट्रिक्स रहेगा, उसका अपन इनवर्स निकालेंगे, उसका इनवर्स निकालेंगे। नेक्स्ट कंडीशन में आंसर क्या आएगा, तो ए इनवर्स निकाल के जो ए मैट्रिक्स था उसका अगर इनवर्स निकालते और के के साथ डिवाइड करते तो दोनों सेम आएगा।
अब देखिए ये जो प्रॉपर्टीज है, ये प्रॉपर्टीज अपन प्रूव करके बता सकते हैं, बट अभी फिलहाल तो अपने लिए कोई काम की नहीं है, सिंपल प्रॉपर्टी समझना चाहिए, आपका काम यही रहेगा। ये जैसे अभी seven, for example seven property अगर मैं कंसिडर करता हूँ तो मैट्रिक्स ए कोई भी एक सिंप्लिसिटी, सिंप्लिसिटी के तौर पे आप two by two matrix consider कीजिए, कोई भी एक मैट्रिक्स, उसको कोई भी एक स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, के आप कंसिडर कीजिए, ये आप फाइंड आउट कीजिए लेफ्ट हैंड साइड, और बाद में आप right hand side find out कीजिए, दोनों आंसर सेम आते हैं। ठीक है, आपको पता चलेगा दोनों आंसर सेम आते हैं। पता करके देखिए आप, कोई भी एक तो भी प्रॉपर्टी आप प्रूव करके दिखाइए। ठीक है, चलिए next property number eight, if A is invertible matrix then adjoint of A inverse is equal to A upon mod A. Mod A means determinant of A. तो ध्यान रखिए ये जो प्रॉपर्टी नंबर एट क्या बोल रही है, if A is invertible matrix then adjoint of A inverse, adjoint of A inverse is equal to A upon determinant of A. Means अगर A inverse का अगर अपन एडजॉइंट मैट्रिक्स निकालते हैं, A inverse का अगर एडजॉइंट मैट्रिक्स निकालते हैं तो वो हमेशा matrix A divided by determinant of A ये वाला मैट्रिक्स आपको मिल जाएगा। ठीक है, फिर से वही कोई भी two by two matrix consider कीजिए और ये प्रॉपर्टी प्रूव होती है या फिर नहीं आप चेक कर लीजिए। ओके, चलिए property number ninth, very very important. ये डायरेक्टली क्वेश्चंस इस प्रॉपर्टी से बनते हैं। कैसे? If A is equal to diagonal, कोई भी मैट्रिक्स ए मैट्रिक्स कंसीडर करते हैं, उसके diagonal elements A one, A two, A three up to A N, N by N matrix, ठीक है, and mod A is equal is not equal to zero, means वो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो डेफिनेटली इसका इनवर्स तो एग्जिस्ट है। तो ए इनवर्स उसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या हो जाएँगे, ध्यान, ध्यान में रखिए, A one inverse, A two inverse, A three inverse up to A N inverse. ये प्रॉपर्टी क्या है, सिंपल ध्यान में रखिए। अगर मैट्रिक्स ए है, कोई भी मैट्रिक्स कंसिडर करते हैं two four six one five three two one one, ये एक मैट्रिक्स मैं कंसिडर कर रहा हूँ, थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स। इसके देखिए डायगोनल एलिमेंट्स क्या है, तो यहाँ पे डायगोनल एलिमेंट्स क्या है, डायगोनल एलिमेंट्स टू फाइव वन, इस मैट्रिक्स के लिए डायगोनल एलिमेंट्स टू फाइव वन हो गए। इसका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होना चाहिए। अब मैंने चेक तो नहीं किया, सिंपल एक एग्जांपल दे रहा हूँ कंसेप्ट बताने के लिए, इसका डिटर्मिनेंट होप सो जीरो नहीं आ रहा है। ठीक है, चलिए then A inverse is equal to, जो ए इनवर्स इसका अगर इनवर्स मैं निकालता हूँ, आगे अगर मैं इसका इनवर्स निकालता हूँ तो कोई भी एक थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स आने वाला है, कोई तो भी एक थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स आने वाला है, राइट। यहाँ पे थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स आएगा। Then उसके डायगोनल एलिमेंट्स आप directly without A inverse find out करके उसके डायगोनल बता सकते हो। तो ए इनवर्स के डायगोनल एलिमेंट्स क्या रहेंगे, देखिए सबसे पहले ए वन का इनवर्स मीन्स टू जो है, टू का inverse means one by two, उसके डायगोनल क्या रहेंगे, one by two, one by five और वन बाय वन, ठीक है, one by two, one by five, one by one, इसके ये डायगोनल एलिमेंट्स रहेंगे। तो ध्यान में रखिए, directly without finding the A inverse अपन इसके डायगोनल पता कर सकते हैं, बट इसके लिए ये प्रॉपर्टी पता होना जरूरी है। क्या बताया मैंने, सबसे पहले एक मैट्रिक्स कंसिडर किया है, वो मैट्रिक्स आपको ऐसा कंसिडर करना है जिसका डिटर्मिनेंट हमेशा नॉन जीरो रहे, ठीक है, नॉन जीरो रहेगा तभी उसका ए इनवर्स एग्जिस्ट रहेगा, इसीलिए तो इसके अगर डायगोनल एलिमेंट्स अगर देखते हैं that is two five one, two five one ये इसके डायगोनल एलिमेंट्स हो गए। अभी मैं ए इनवर्स फाइंड आउट नहीं करना चाहता हूं और उसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या रहेंगे अगर मुझे पता करना है तो with the help of property number nine, property number ninth क्या रहेंगे, जो डायगोनल एलिमेंट्स है ए के उसके जस्ट रेसिप्रोकल, मतलब one by two, one by five, one by one, ये इनवर्स के डायगोनल एलिमेंट्स हो जाएंगे, ठीक है। आप ये मैट्रिक्स का इनवर्स कैलकुलेट करके देखिए तो डेफिनेटली यही इसके डायगोनल एलिमेंट्स आने वाले हैं। ओके, होप सो अपना ये जो डिस्कशन चल रहा है ये मैट्रिक्स इसका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होना चाहिए, अगर जीरो हो रहा है तो डेफिनेटली ऐसा नहीं होगा, ठीक है। मैं कंसेप्ट बता रहा हूं, एग्जांपल चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो नौ प्रॉपर्टी है, ये नौ की नौ प्रॉपर्टीज अच्छी तरह से आप कॉपी में लिख लीजिए, because काफी यूज होने वाला है इस प्रॉपर्टी का, और जो भी क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे इन प्रॉपर्टीज के बेसिस पे काफी जल्दी सॉल्व होने वाले हैं, ध्यान में रखिए। ओके, होप सो सारे के सारे प्रॉपर्टीज आपको समझ में आ रही होंगी। चलिए, इन्हीं प्रॉपर्टीज ए इनवर्स की और कोई जो स्पेशल मैट्रिक्स अपन पढ़ चुके थे, स्पेशल मैट्रिक्स कौन कौन से पढ़े थे, सबसे पहला orthogonal matrix, next idempotent matrix, next होता है नीलपोटेंट और नेक्स्ट इनवॉल्यूटरी मैट्रिक्स, ठीक है। तो हर किसी के डेफिनेशन तो सभी को याद ही है। तो चलिए ए इनवर्स के लिए इनकी प्रॉपर्टीज क्या होती है ये अभी अपन देखते हैं। तो सबसे पहली property, if idempotent matrix is invertible, if idempotent matrix is invertible then its inverse will be identity matrix. तो ये नोट पॉइंट करके ये चार पॉइंट आपको लिखना है, ये आपके लिए ये सारे के सारे पॉइंट्स क्या हो गए, एज ए नोट पॉइंट रहेंगे, ये ध्यान में रखिए, ये एज ए नोट पॉइंट रहेंगे प्रॉपर्टी के बाद, that is one two three four. Okay, चलिए पॉइंट नंबर वन क्या बोल रहा है, देखिए, if idempotent matrix is invertible, idempotent matrix invertible अगर है तो इसका इनवर्स हमेशा आइडेंटिटी मैट्रिक्स रहेगा। कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, कुछ भी नहीं, सिंपल ये याद कर लेंगे, मेमोराइज कर लेंगे ये स्टेटमेंट कि आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स है तो उसका इनवर्स अगर वो इन्वर्टिबल है तो डेफिनेटली उसका इनवर्स अपन फाइंड आउट कर सकते हैं और इसका इनवर्स हमेशा आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही आएगा। ओके, चलिए कैसे होता है देखते हैं। आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स मतलब क्या होता है? एक ऐसा मैट्रिक्स जिसका स्क्वायर अगर करते हैं तो वही मैट्रिक्स मिलता है। इस मैट्रिक्स को आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बोला जाता है। चलिए तो देखिए अगर मैं ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करता हूं दोनों साइड, दोनों साइड अगर मैं ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करता हूं तो A inverse A square is equal to A inverse A. ठीक है, ए स्क्वायर को मैं किस तरह से लिख सकता हूं? A multiplied by A is equal to A inverse A. अब देखिए ये जो ए इनवर्स ए है इसका मतलब आई हो गया, I A is equal to A inverse A, इसका मतलब फिर से आई। ठीक है, अब देखिए अगर मैं फिर से ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करता हूं, आई ए मतलब ए ए हो जाएगा, is equal to आई। अब देखिए A multiplied by A inverse, तो A is equal to I multiplied by A inverse, तो ए ए इनवर्स मतलब I is equal to I multiplied by A inverse क्या हो जाएगा? ए इनवर्स। ठीक है, तो देखिए अभी ए इनवर्स क्या आ रहा है? आइडेंटिटी। ए इनवर्स क्या आ रहा है? आइडेंटिटी आई मैट्रिक्स। इसका आंसर क्या आ रहा है? I means identity matrix. तो देखिए ये अपन ने ए स्क्वायर ए कंसीडर किया था, मतलब आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स होता है। आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स क्या होता है? A square is equal to A. इसको अगर मैं इनवर्स, अगर इसका इनवर्स अगर एग्जिस्ट है और वो एग्जिस्ट है, इसका मतलब वो इन्वर्टेबल मैट्रिक्स है, तो हमेशा आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स का इनवर्स ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा। ये स्टेटमेंट आप मेमोराइज कर लीजिए, याद कर लीजिए, कोई भी कंफ्यूजन नहीं, कुछ भी नहीं, सिंपल डायरेक्टली अगर ये क्वेश्चन मिलता है तो काफी अच्छा। ठीक है कि आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स उसका अगर इनवर्स एग्जिस्ट है तो वो हमेशा आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, that is A inverse is equal to A. ये हो गया अपना आइडेम्पोटेंट के लिए proof. Second, a nilpotent matrix will not be invertible because its determinant value is zero. बराबर है, नीलपोटेंट मैट्रिक्स मतलब क्या होता है? एक ऐसा मैट्रिक्स जिसका कुछ भी अपन a to the power m ये जीरो होता है, provided that a to the power m minus one is not equal to zero. ऐसा अगर मैट्रिक्स है तो अपन उसको नीलपोटेंट मैट्रिक्स बोलते हैं। अब देखिए ये मैट्रिक्स ही उसकी वैल्यू जीरो आ रही, उसकी वैल्यू जीरो आ रही, तो वैल्यू जीरो है तो मतलब वो सिंगुलर मैट्रिक्स कहलाएगा, तो वो इन्वर्टिबल मैट्रिक्स हो ही नहीं सकता। तो हमेशा ध्यान में रखिए ये जो नीलपोटेंट मैट्रिक्स है, ये नीलपोटेंट मैट्रिक्स है, इसका डिटरमिन सॉरी ये कभी भी इन्वर्टिबल नहीं होता है, इसका इनवर्स कभी भी पॉसिबल नहीं है, इनवर्स डज not exist, क्योंकि इसके डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो है, because इसके a to the power m ही तो जीरो होता है, उसी को तो अपन नीलपोटेंट मैट्रिक्स बोलते हैं। ठीक है, तो उसका डिटर्मिनेंट जीरो होने की वजह से वो मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना पॉसिबल ही नहीं है। क्लियर है? चलिए आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए third, Orthogonal matrix. Orthogonal matrix, matrix, a matrix is said to be orthogonal, उसकी डेफिनेशन क्या होती है? A transpose multiplied by A is equal to I. तो उसको अपन क्या बोला जाता है? Orthogonal matrix. चलिए इसका इनवर्स क्या होता है देखते हैं। मैं दोनों साइड इनवर्स से मल्टीप्लाई करके देखता हूं, तो A inverse A transpose A is equal to I multiplied by A inverse. ठीक है, तो मैंने गलती किया, सॉरी, ये प्री मल्टीप्लिकेशन नहीं करना चाहिए, पोस्ट मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे चाहिए। देखिए तो A in A transpose A multiplied by A inverse is equal to I multiplied by A inverse. चलिए अब सही। अब देखिए यहाँ पे A multiplied by A inverse मतलब आई होता है, तो A transpose multiplied by I is equal to I multiplied by A inverse मतलब A inverse. Next, A transpose multiplied by I means A transpose is equal to A inverse, means A inverse is equal to A transpose बोल सकता हूं मैं। तो देखिए ये कंडीशन कौन सी है, third condition, A transpose A is equal to I, जो कि होता है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। तो अगर ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का अगर मैं इनवर्स निकालता हूं तो वो हमेशा उसका ट्रांसपोज मिलता है। प्रॉपर्टी नंबर यहाँ पे नोट पॉइंट नंबर अपना थर्ड क्या बोल रहा है, orthogonal matrix A is always invertible, ये हमेशा इन्वर्टिबल रहेगा एंड इसका इनवर्स हमेशा ए ट्रांसपोज रहेगा, ये ध्यान में रखिए। कोई भी मैट्रिक्स ऑर्थोगोनल है तो उसका अगर इनवर्स कैलकुलेट करते हैं तो सिंपल जो मैट्रिक्स दिया है उसका ट्रांसपोज निकाल दो तो वो बन जाएगा ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का इनवर्स। क्लियर, कोई सॉल्व करने की जरूरत नहीं। Next, A, A in, A is equal to A inverse for an involutory matrix. चलिए तो इन्वॉल्यूटरी मैट्रिक्स होता क्या है सबसे पहले ये पता होना जरूरी है। तो A square is equal to I अगर आता है तो इन्वॉल्यूटरी मैट्रिक्स है। चलिए ए स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ A multiplied by A is equal to I. इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है इसलिए ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करूंगा, A inverse A multiplied by A is equal to A inverse multiplied by I. A inverse A क्या होता है, I A is equal to A inverse. ठीक है, I A is equal to क्या आ जाएगा, A is equal to A inverse, that is A inverse, that is A inverse is equal to A हो जाएगा। तो A is equal to A inverse means A inverse is equal to A for an involutory matrix. ठीक है, तो होप सो आपको ये चारों पॉइंट समझ में आ रहे होंगे। ठीक है, ध्यान में किस तरह से रखेंगे, idempotent matrix as well as, uh, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स और इन्वॉल्यूटरी मैट्रिक्स, ये तीनों इन्वर्टिबल मैट्रिक्स कहलाएँगे because इनका इनवर्स पॉसिबल है। नेक्स्ट, नीलपोटेंट मैट्रिक्स ये इन्वर्टिबल नहीं है, it is a non invertible matrix, उसका इनवर्स पॉसिबल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स ये इन्वर्टिबल है तो उसका इनवर्स क्या आएगा हमेशा, उसका इनवर्स आएगा हमेशा आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ओके, इसका इनवर्स हमेशा आइडेंटिटी मैट्रिक्स रहेगा। सेकंड, नीलपोटेंट मैट्रिक्स ये तो नॉन इन्वर्टिबल है तो उसका तो इनवर्स पॉसिबल ही नहीं, हमेशा जीरो रहेगा, ठीक है। Next, orthogonal matrix, orthogonal matrix ये इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है और उसका अगर इनवर्स कैलकुलेट करते हैं तो हमेशा ए ट्रांसपोज में जो मैट्रिक्स दिया हुआ है उसी का ट्रांसपोज कर दो तो आपको वो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स मिल जाएगा। नेक्स्ट, फोर्थ है अपना इन्वॉल्यूटरी मैट्रिक्स, वो भी इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है और उसका इनवर्स मतलब भी वही मैट्रिक्स रहेगा। क्लियर है? होप सो आपको ये चारों पॉइंट्स अच्छी तरह से समझ में आए होंगे, ठीक है। आपका लिखने का तरीका यही रहेगा, जो प्रॉपर्टीज आपने लिखा लिखा रहेगा उसके बाद आप नोट पॉइंट नंबर वन लिखेंगे या पहला पॉइंट लिखेंगे, उसका ये एक्सप्लेनेशन लिखेंगे। सेकंड, नोट पॉइंट नंबर इसका टू रहेगा, ये सेकंड पॉइंट लिखिए, ये उसका explanation. Note, note point number third, third point लिखिए, ये उसका एक्सप्लेनेशन, और फोर्थ का ये एक्सप्लेनेशन, ठीक है। इस तरह से आप लिख कर रखिए, ये चारों पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट है, ओके। चलिए, होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट है फिर से कैंसलेशन लॉ। कैंसलेशन लॉ तो let A B C be square matrices of the same order n, if A is non singular matrix then, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है नॉन सिंगुलर, ये सबसे पहले तो स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होना चाहिए। Then ध्यान रखिए A B is equal to A C, जिस तरह से मैंने प्री प्री मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन और पोस्ट मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन ये बताया था, अब वही जो प्री मैट्रिक्स और पोस्ट मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन अपन ने करते हैं, अगर कर सकते हैं तो उनको कैंसिल भी कर सकते हैं, अगर उस टाइप का मल्टीप्लिकेशन आ जाए तो उनको कैंसिल भी कर सकते हैं, वही तो अपना कैंसिलेशन लॉ है। देखिए A B is equal to A C, इसमें जो ए कॉमन दिख रहा है ये दोनों इसका जो बी और सी मैट्रिक्स है उसके लेफ्ट साइड में है, उसके लेफ्ट साइड में है, तो डेफिनेटली इसको अपन बोलेंगे अगर मल्टीप्लाई करना चाहे, मल्टीप्लाई करना चाहे मतलब B is equal to C अगर है, यहाँ पे मुझे अगर ए से मल्टीप्लाई करना है तो मैं यहाँ पे ये अगर मल्टीप्लाई करके आ रहा है तो इसे मैं प्री मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन बोलूँगा, ठीक है। तो प्री मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में जो कॉमन दिख रहा है उसको अगर कैंसिल करते हैं तो वो कैंसलेशन लॉ कौन सा कहलाएगा, लेफ्ट कैंसलेशन लॉ, ध्यान में रखिए, क्योंकि जो कॉमन ए है वो मैट्रिक्स के लेफ्ट साइड में है, इसलिए लेफ्ट कैंसलेशन लॉ। तो यहाँ पे ए और ये ए कैंसिल होकर आपको B is equal to C मिल जाएगा, ठीक है। Next, B A is equal to C A, अगर ये राइट साइड में अगर multiplication means post matrix multiplication वाला फंडा है अगर यहाँ पे, तो सिंपल कॉमन कौन सा है, राइट साइड में दिया है, तो सिंपल उसे क्या बोला जाएगा, राइट कैंसलेशन लॉ। तो ये ए एंड ए कैंसिल होकर क्या आएगा, that is B is equal to C. इस, ठीक इस तरह से आप याद कीजिए। ये नहीं भी याद किया तो भी चलेगा, because इस टाइप की सिचुएशन अगर आ, आएगी नहीं, मोस्ट ऑफ द टाइम तो आएगी नहीं, बट पता होना चाहिए cancellation laws, that is left cancellation law और right cancellation law, it is same जैसा जिस तरह से प्री मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन और पोस्ट मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, अगर वो मल्टीप्लाई कर सकते हैं अपन तो कॉमन दिखता है तो वो तो अपन कैंसिल कर सकते हैं, बट ध्यान में रखिए इसमें अगर A B is equal to C A दिखता है और आप बोलेंगे सर इसमें तो ए कॉमन है तो ये कैंसिल नहीं होगा, इस साइड में ये लेफ्ट साइड में है, इस साइड में ये राइट साइड में है, कॉमन है क्या? नहीं। लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ भी अप्लाई नहीं हो सकता, राइट कैंसिलेशन लॉ भी अप्लाई नहीं हो सकता। ये A B is equal to C A रहेगा, इसमें कैंसिलेशन पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, ध्यान में रखेंगे आप। चलिए ये नोट that, note point करके आप लिख, लिखना ये नोट, ये दैट हटा दो, ठीक है, नोट that नहीं रहता है स्टेटमेंट में। हाँ, these cancellation laws hold only if the matrix A is non singular. चलिए अब ध्यान रखिए ये कैंसिलेशन लॉ कब अप्लीकेबल रहेंगे, जब ये सारे के सारे मैट्रिक्स ये नॉन सिंगुलर रहेंगे। नॉन सिंगुलर मींस ये मॉड ए, मॉड ए यहाँ पे ये होना चाहिए, that is किस तरह से लिखेंगे आप, determinant of A is not equal to zero. आप नॉन सिंगुलर के बाद ये लिख लेना, determinant of A is not equal to zero, ये रहेगा तो ही ये left cancellation law as well as right cancellation law possible है, अदरवाइज it is not possible. ध्यान में रखिए, क्लियर है, हर किसी को ये समझ में आना चाहिए। और ये कंडीशंस काफी होती है, ये कंडीशंस ध्यान में रखना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, या सॉरी ये अगर सिंगुलर मैट्रिक्स है और अपन कैंसिल कर देते हैं तो अपना आंसर डेफिनेटली गलत हो जाएगा उस टाइम पे, तो ऐसा नहीं करना है। ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स के लिए ही ये दोनों लॉज अप्लीकेबल है। चलिए होप सो आप सभी ध्यान में रखेंगे। चलिए तो ये जो प्रॉपर्टीज वाला है, ये प्रॉपर्टीज काफी अपन पढ़ चुके हैं और अभी यहाँ पे इनवर्स की प्रॉपर्टीज यहीं पे कंप्लीट हो जाती है। होप सो ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज आपने अच्छी तरह से लिखी होगी और अभी आपका काम डेली बेसिस पे ये रहेगा, Matrices एंड डिटर्मिनेंट इस चैप्टर में ये ए इनवर्स वाली जो प्रॉपर्टीज है ये डेली बेसिस पे आपको रिवाइज करना है, ठीक है, क्योंकि इसी का यूज करके क्वेश्चंस आते हैं। अब वो कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है ये अपन देखेंगे। बेसिकली ये जो क्वेश्चंस मैंने लिया है ये क्वेश्चंस कल के आपके होमवर्क में दिया था, ठीक है। आज के जितने भी क्वेश्चंस मैं लेने वाला हूँ वो सारे के सारे क्वेश्चंस कल के आपको होमवर्क में दिया था, आपने जरूर ट्राई करना चाहिए इसी एक्सपेक्टेशन के साथ मैंने दिया था, बट मैं यकीन से बोलता हूँ वो अपने सॉल्व नहीं कर पाएँगे, वो सॉल्व नहीं कर पाए होंगे। चलिए, तो उनको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, किस तरह से सॉल्व करना पड़ता है, ये अपन आज पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, पहला question, if A is a symmetric matrix and B is a skew symmetric matrix. सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते बराबर जो अपना रेगुलर फंडा है, मींस क्वेश्चन जिस तरह से अपन सॉल्व करते हैं कि सबसे पहले अच्छे तरह से पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद जो गिवन डाटा है वो निकाल लेंगे, ठीक है। तो गिवन डाटा देखते हैं क्या है। If A is a symmetric matrix, यहाँ पे दिया है कि मैट्रिक्स ए ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अगर मैट्रिक्स ए सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो इसी का मतलब मैं लिख सकता हूँ A transpose is equal to A हो जाएगा। Next, B is a skew symmetric matrix, तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की मुझे कंडीशन पता है कि B transpose is equal to minus B आना चाहिए, तो इसे स्क्यू सिमेट्रिक बोला जाएगा। A plus B is non singular, A plus B अगर नॉन सिंगुलर है इसी का मतलब determinant of A plus B is not equal to zero हो जाएगा। And C matrix, matrix C आपको दिया है, क्या है condition, that is A plus B inverse, A plus B inverse multiplied by A minus B, ये आपका गिवन डाटा है इसमें। Then prove that, इसमें तीन सब क्वेश्चंस है तो अपन वन बाय वन इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। सबसे पहला C transpose A plus B multiplied by C is equal to A plus B होता है, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर ये क्वेश्चंस कैसे आएँगे, सिंपल, ये एज it is statement रहेगा इसमें। Then find the, find the C transpose A plus B multiplied by C is equal to, options में रहेंगे A plus B, A minus B, A B, A B transpose या फिर B plus, B multiplied by A. तो डेफिनेटली ये प्रॉपर्टी के तहत आपको सॉल्व करना पड़ेगा और उसके बाद ए प्लस बी जो आंसर आएगा वो आप टिक करेंगे। यहाँ पे प्रूव that बोला गया है, ये अपन questions point of view, objective point of view नहीं देख रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे ए प्लस बी आता है, ये अपने को प्रूव करना है, बट यही क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव में किस तरह से चेंज होते हैं ये मैंने आपको बताया। होप सो आपको समझ में आया होगा। चलिए, तो गिवन डाटा तो अपन ने देख लिया, गिवन डाटा क्या है। अब सबसे मेन काम यही है कि पहला क्वेश्चन अपन देखेंगे, उससे सॉल्व करेंगे और वो ए प्लस बी आता है नहीं आता है देखते हैं। चलिए, पहला, पहले इसमें सी ट्रांसपोज, आपको सी मैट्रिक्स दिया है, सी दिया है तो सबसे पहले अपना काम यही बनेगा, सी ट्रांसपोज कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सी ट्रांसपोज, सी वैल्यू क्या दिया है, A plus B whole inverse, A plus B whole inverse multiplied by A minus B, ठीक है, ये है आपका सी ट्रांसपोज। तो ये सी ट्रांसपोज अगर मैं लेता हूं तो डेफिनेटली यहां पे भी आएगा ट्रांसपोज। अब ट्रांसपोज जैसे देखिए ये ब्रैकेट्स है, मान के चलिए ब्रैकेट फर्स्ट ब्रैकेट मतलब x, second bracket means y, x y whole transpose क्या होता है, reversal law, y transpose multiplied by x transpose. तो ठीक उस तरह से ये वाला bracket transpose multiplied by this bracket transpose, तो इसमें ये हो जाएगा a minus b transpose और यहाँ पे हो जाएगा a plus B, उसका जो इनवर्स हो जाएगा इसका ट्रांसपोज होगा। ठीक है, होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट, अब देखिए a minus b whole transpose, तो ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी पढ़ चुके हैं अपन, that is a plus minus b whole transpose क्या होता है, ये इंडिविजुअल ट्रांसपोज होता है। तो देखिए ये हो जाएगा a transpose minus b transpose, right. इसमें जस्ट अभी अपन पढ़ चुके हैं a plus B inverse उसका ट्रांसपोज, तो मैं अगर पहले ट्रांसपोज लूं बाद में इनवर्स लूं तो भी अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी, कौन से नंबर की प्रॉपर्टी है, हम्म, हाँ प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ। देखिए आप A transpose whole inverse is equal to A inverse उसका ट्रांसपोज, ये होता है अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी फिफ्थ। तो प्रॉपर्टी फिफ्थ के अकॉर्डिंगली अपन ये सॉल्व करेंगे, right. That is A transpose minus B transpose, यहाँ पे आ जाएगा ए प्लस बी ट्रांसपोज और उसका इनवर्स कंसिडर करता हूं मैं। चलिए तो ए ट्रांसपोज अब दिया है, A is a symmetric matrix, उसी के अकॉर्डिंग तो अपन ने डाटा निकालना है। ए ट्रांसपोज ए होता है तो सिंपल ए ट्रांसपोज ए हो जाएगा, बी स्क्यू सिमेट्रिक तो B transpose is equal to minus B, तो माइनस ऑफ बी ट्रांसपोज ये प्लस बी हो जाएगा। नेक्स्ट ये, ये क्या हो जाएगा ए, हाँ ए ट्रांसपोज, अब मैं डायरेक्टली यहां पे लिख रहा हूं ए ट्रांसपोज ए हो जाएगा प्लस बी ट्रांसपोज हो जाएगा माइनस बी, राइट, और इसका ये इनवर्स। तो सी ट्रांसपोज की आपको वैल्यू मिल चुकी है। सी ट्रांसपोज की वैल्यू क्या मिल चुकी है, that is A plus B और ए माइनस बी इनवर्स, ठीक है। क्या मिल चुकी है सी ट्रांसपोज की वैल्यू, ए प्लस बी और A minus B inverse. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा। ये हो गए सी ट्रांसपोज की वैल्यू। अब देखिए पहला जो क्वेश्चन है अपना C transpose A plus B, ये तो कोई सॉल्व ही नहीं कर सकते, डायरेक्टली अपन मल्टीप्लाई करेंगे। सी, सी तो दिया है तो सिंपल जो भी है उसी के accordingly now C transpose A plus B C is equal to C transpose की वैल्यू मैं लिख लेता हूं सबसे पहले, क्या होगी, A plus B A minus B inverse. उसके बाद ए प्लस बी है एज इट इज लिख लेता हूं A plus B. Next C, matrix C क्या दिया है, A plus B whole inverse A minus B, A plus B whole inverse A minus B, ठीक है, ए माइनस बी। चलिए तो अब इसमें किस तरह से सॉल्व करना पड़ेगा, A plus B A minus B कुछ नहीं हो सकता, A plus B A plus B inverse. चलिए ऑब्जर्व कीजिए आप ये वाले A plus B A plus B inverse, ठीक है, तो ये just like A multiplied by A inverse, तो ए ए इनवर्स क्या होता है, आई। तो यहाँ पे अपन लिखेंगे ए प्लस बी, नेक्स्ट यहाँ पे ए माइनस बी इनवर्स, ठीक है, और नेक्स्ट ये आई, आई आ जाएगा, आई के साथ अगर कोई भी वैल्यू अगर मल्टीप्लाई करते तो वही वैल्यू मिलती है, तो आई एज इट इज और ए माइनस बी, ठीक है। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। सिंस यहाँ पे आप रीजन दे देंगे A plus B A minus B whole inverse is equal to, is equal to क्या होता है, इज इक्वल टू आई होता है, ठीक है। चलिए अब इससे आगे, इसके आगे कैसे सॉल्व करेंगे, तो ऑब्जर्व कीजिए आप, फिर से आपको समझ में आ रहा होगा, ये a माइनस बी इनवर्स और a minus b, a minus b inverse और a minus b क्या होगा, a माइनस बी इनवर्स और a माइनस बी सेम, ये हो जाएगा i। तो a plus b multiplied by i is equal to I के साथ किसी के i के साथ अगर आप कोई भी मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कीजिए वही मैट्रिक्स मिलता है, तो आंसर आएगा a प्लस बी, ठीक है। और शायद यही तो आपको प्रूव करना है पहले इसमें। चलिए चेक कीजिए, C transpose A plus B C is equal to A plus B, तो ये C transpose A plus B multiplied by C, इसका आंसर ए प्लस बी आ रहा है। मीन्स पहला अपन ने प्रूव कर चुके हैं, पहला अपन प्रूव कर चुके हैं। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा, होप सो आपको ये समझ में आ रहा होगा। चलिए अभी अपन सेकंड प्रूव करेंगे। तो देखिए ना ही मैट्रिक्स ए के एलिमेंट्स पता है, ना ही मैट्रिक्स बी के एलिमेंट्स पता है। सिंपल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे ये क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, तो इसीलिए प्रॉपर्टीज आप अच्छी तरह से पढ़िए। बार बार वही वही सेंटेंस मैं बोल रहा हूँ, तो इसका इंपॉर्टेंस है ये ध्यान में रखिए, इसका इंपॉर्टेंस है तब जाके मैं बोल रहा हूँ। चलिए सेकंड, सेकंड क्या है, हम्म, C transpose A minus B, C transpose A minus B multiplied by C is equal to A minus B आपको प्रूव करना है, ये प्रूव करना है, ठीक है, दैट इज टू प्रूव, ये प्रूव करना है। तो अब देखिए ये प्रूव करने के लिए C transpose A minus B C, just अभी तो पहला प्रूव कर चुके हैं, इसमें प्लस है, तो simple with the help of this result, ये रिजल्ट तो अपन प्रूव कर चुके हैं, ये रिजल्ट के सहारे अपन ये थर्ड वाला, सेकंड वाला अपन प्रूव करेंगे। चलिए तो लिखेंगे वी हैव, अपने पास एक रिजल्ट है that is C transpose A plus B multiplied by C, ठीक है, इज इक्वल टू क्या है A plus B, is equal to है ए प्लस बी, ठीक है। चलिए ये आ रहा है C transpose A plus B, C is equal to A plus B, और ये अपने को प्रूव करना है। तो सिंपल, अगर मैं दोनों साइड ट्रांसपोज ले लूं तो क्या हो जाएगा, C transpose A plus B multiplied by C transpose is equal to A plus B whole transpose, ठीक है। नेक्स्ट, ये ट्रांसपोज मतलब रिवर्सल, तो C transpose A plus B transpose और ये सी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज मतलब मैट्रिक्स सी, ठीक है, इज इक्वल टू, यहाँ पे देखिए A plus B whole transpose, तो ये A transpose plus B transpose, यहाँ पे भी A plus B whole transpose, A transpose plus B transpose C is equal to A transpose plus B transpose. अब देखिए गिवन दिया हुआ था, सभी को याद होगा अभी कि मैट्रिक्स ए ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और मैट्रिक्स बी ये non symmetric matrix, sorry non symmetric नहीं, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है। तो ये दिया हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंगली क्या होगा, सी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज मतलब ए, बी ट्रांसपोज मतलब माइनस बी, ए ट्रांसपोज मतलब ए और B transpose means minus B. यही तो आपको प्रूव करना था, that is C transpose A minus B multiplied by C is equal to A minus B. Okay, hope so आपको समझ में आ रहा होगा किस तरह से अपन प्रूव कर रहे हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कल आपने ट्राई भी किया होगा, ठीक है। चलिए थर्ड, थर्ड अभी अपन सबसे पहले थर्ड क्या प्रूव करना है ये देख लेते हैं, ये पता करना जरूरी है। बेस्ट है उसके साइड में लिख दूं मैं, और नीचे नीचे जाने से अच्छा साइड में लिख देता हूं।
पीडीएफ फिर बराबर नहीं आता है, और मैं यही सोच रहा हूँ कि आप पीडीएफ से नहीं लिखते होंगे, आप वीडियो को पॉज करते हुए लिख रहे होंगे। यकीन मानिए इस तरह से अगर आप लिखेंगे वीडियो से पॉज करते हुए तो आपकी अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी, मैं समझते हुए लिखते जाएँगे आप, ठीक है। चलिए, तो पहला पार्ट और सेकंड पार्ट ये तो प्रूव हो चुका है, किस तरह से प्रूव किया ये आपने देखा ही है। चलिए थर्ड पार्ट अभी देखते हैं अपन। थर्ड पार्ट क्या प्रूव करना है, C transpose A C is equal to A, C transpose A C is equal to A. अब देखिए पहला पार्ट तो अपन ने प्रूव कर चुके हैं with help of property. Second part prove करने के लिए पहले पार्ट का यूज किया था, अभी थर्ड पार्ट प्रूव करने के लिए दोनों पार्ट का यूज करेंगे तो जल्दी आंसर आ जाएगा। बट जाहिर सी बात है एग्जाम में तो आप ये रिजल्ट्स याद नहीं रखेंगे, तो with the help of property ये प्रूव हो जाएगा, ठीक है। चलिए third part C transpose A C. तो सबसे पहले पहला पार्ट क्या था, C transpose A C, we have, we have C transpose, C transpose A plus B C is equal to A plus B होता है। नेक्स्ट सेकंड पार्ट ये था C transpose A minus C, sorry A minus B multiplied by C अगर करता हूं तो ए माइनस बी आता है, ठीक है। अगर देखिए मैं दोनों इसको ऐड कर देता हूं, दोनों इसको ऐड कर देता हूं तो देखिए C transpose A plus B C plus C transpose A minus B C is equal to यहाँ पे हो जाएगा A plus B plus A minus B, ठीक है। चलिए अब देखिए जिस तरह से मैट्रिक्स में ऐसा नहीं होता है कि अपन कम्यूटेटिव अपने हिसाब से नहीं होगा कम्यूटेटिव, जैसा है वैसा ही सी ट्रांसपोज सी ट्रांसपोज तो ये कॉमन, बीच में देखिए जो है that is A plus B plus A minus B और उसके बाद C common is equal to यहाँ पे बी एंड बी कैंसिल हो रहा है तो ट्वाइस ए। यहाँ पे देखिए C transpose A plus A, B और B cancel, that is twice A, C is equal to twice A. ये टू, ये स्केलर है तो ये मैं बाहर ले सकता हूँ, स्केलर है इसलिए, तो two times of C transpose A C is equal to two times of A. अभी ये टू एंड टू कैंसिल हो जाएगा तो जो अपने को प्रूव करना था वही तो है ये, C transpose A C is equal to A, right. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा किस तरह से ये अपन प्रूव कर रहे हैं, फर्स्ट पार्ट, सेकंड और थर्ड, ओके। चलिए तो इस तरह से मैट्रिक्स के, सॉरी इनवर्स के प्रॉपर्टीज के बेसिस पे ये अप्लाई करके अपन इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। इस टाइप में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, किस तरह से आते हैं, ये मैं बता चुका हूं ऑलरेडी, ओके। चलिए नेक्स्ट, If matrices if matrices A, A comma B and A plus B are non-singular, then prove that A multiplied by A plus B inverse B उसका whole inverse is equal to B inverse plus A inverse होता है। चलिए अब बाकी क्वेश्चन जल्दी जल्दी सॉल्व करते अपन। दिया क्या है, if the matrices A, A comma B and A plus B are non-singular matrix, means उनका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं है, then prove that. चलिए प्रूव क्या करना है, तो लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड लेके राइट हैंड साइड ला लेंगे। चलिए A multiplied by A plus B whole inverse उसका बी इनवर्स, ठीक है। चलिए इनवर्स, इनवर्स है तो रिवर्सल लॉ पढ़ा था अभी, reversal law that is A B whole inverse क्या होता है, B inverse multiplied by A inverse. चलिए इसी प्रॉपर्टी के तहत क्या होगा, रिवर्स ऑर्डर में जाएँगे तो B inverse A plus B उसका इनवर्स तो पहले से है, लेकिन ये इनवर्स की वजह से एक और इनवर्स आ जाएगा और बाद में A inverse. Property number first, property sorry first नहीं सेकंड पढ़ा था, सेकंड पढ़ा था क्या होता है, ए इनवर्स का इनवर्स is equal to ए, ठीक है। तो उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली क्या हो जाएगा, बी इनवर्स, ये इनवर्स और इनवर्स अपन बोलेंगे जस्ट लाइक ये कैंसिल हो गए और ये मिलेगा आपको, ठीक है। बाद में मल्टीप्लिकेशन कर लेता हूं, that is B inverse A plus B inverse B multiplied by A inverse, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये ए इनवर्स पोस्ट मल्टीप्लिकेशन रहेगा तो उस साइड से आएगा, that is B inverse A A inverse plus B inverse B A inverse. तो देखिए अभी यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो ये A into A inverse and B inverse into B, ठीक है। तो ये हो जाएगा B inverse multiplied by I plus I multiplied by A inverse. तो देखिए B inverse multiplied by I, ये सिंपल बी इनवर्स हो जाएगा plus I multiplied by A inverse तो ए इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। और शायद मुझे लगता है यही तो अपने को प्रूव करना था, right, that is B inverse plus A inverse, ये हो गई अपनी आर एच एस, ठीक है। तो इस तरह से अपन ये क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। होप सो आपको समझ में आ रहा होगा। प्रॉपर्टीज अगर पता है तो डेफिनेटली आंसर आ जाएगा और सही सही तरह से अपन प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे तो आंसर जल्दी आएगा, ठीक है। चलिए लास्ट के दो क्वेश्चन अभी। If matrix A satisfies the equation A square is equal to A inverse, then prove that A to the A to the power 2 to the power n is equal to A to the power 2 to the power n minus 2, n belongs to natural number. चलिए ये थोड़ा सा अलग लग रहा है क्वेश्चन, देखते हैं अपन किस तरह से सॉल्व करना चाहिए। If matrix A satisfies the equation, equation क्या है? So we have इक्वेशन क्या दिया है, that is A square is equal to A inverse होता है। A square is equal to A inverse, then prove that. तो L H S, prove that मतलब एल एच एस क्या है, A to the power two to the power N is equal to ये लाना है, तो अपन एल एच एस को सॉल्व करेंगे, राइट हैंड साइड लाएँगे। अब मुझे ए स्क्वायर दिया है तो सिंपल मैं इसको ए स्क्वायर के फॉर्म में लिखना चाहूँगा, ठीक है। लेकिन क्या मैं लिख सकता हूँ क्या? हाँ, a to the power two to the power n है, अगर मैं इसको ए स्क्वायर लेता हूँ, ठीक है, तो टू टू द पावर मुझे एन माइनस वन लेना पड़ेगा, because when bases are same powers will be added, तो one plus n minus one, one minus one cancel हो जाएगा, बचेगा एन, मतलब एज it is simple ये एडजस्टमेंट है। तो इसी को मैं लिख सकता हूं ए स्क्वायर उसी का power two to the power n minus one, right. और ए स्क्वायर की वैल्यू मुझे पता है ए इनवर्स है, तो यहां पे मुझे समझ में आ रहा है कि ए स्क्वायर की वैल्यू ए इनवर्स है two to the power n minus one, right. चलिए आगे, इसके आगे अपन सॉल्व करेंगे। आगे किस तरह से होगा, अब देखिए a to the power minus one, two to the power n minus one, मुझे लाना क्या है एन माइनस टू, मेरी रिक्वायरमेंट क्या है एन माइनस टू, तो मैं यहाँ पे एन माइनस टू लाना चाहूंगा। अगर मैं यहाँ पे एन माइनस टू लाता हूं तो फिर से मुझे एन, सॉरी यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा, ठीक उसी तरह से, लेकिन टू लिखने से के लिए ये ए इनवर्स, तो फिर से अपन लॉज ऑफ इंडाइसिस समान एक प्रॉपर्टी मैंने बताया था, ठीक उसी तरह से ये इनवर्स ऊपर लिख लेता हूं, इसे अंदर ले लेता हूं सबसे पहले। तो a to the power two to the power n minus one उसका होल इनवर्स, ठीक है। चलिए आगे इसी को मैं लिख सकता हूं फिर से a to the power two, two to the power n minus two उसका होल इनवर्स। अब चेक कीजिए आप, सॉरी इसका power one, one plus n, हाँ, one plus n minus two, तो ये हो जाएगा एन माइनस वन, वही तो है, तो एडजस्टमेंट है सिंपल। इसी को मैं लिख सकता हूं a square, a square, a square इसका to the power n minus two और इसका होल इनवर्स, ठीक है। चलिए, तो ए स्क्वायर मतलब क्या होता है, ए स्क्वायर मतलब होता है a to the power minus one, ठीक है, a to the power minus one, next two to the power n minus two, two to the power minus one. चाहिए क्या, two to the power n minus two, मैं अभी यहां तक के तो two to the power n minus two लाया है, तो अभी फिर से यहाँ पे और कुछ एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं, सिंपल ये इनवर्स और इनवर्स, तो इनवर्स और इनवर्स कैंसिल होता है ये तो पता है, तो उसी फॉर्म में लिख लेंगे अभी अपन। ये ए इनवर्स ये मैं रिवर्स कर रहा हूं, यहां पे सबसे पहले ये और ये two to the power n minus two, ठीक है। तो ए इनवर्स का इनवर्स ए हो जाएगा ए, और ये हो जाएगा two to the power n minus two, और यही आपका आर एच एस है, यही आपका आर एच एस है। अगर आप चेक करेंगे तो होप सो किस तरह से अपन ने ये प्रूव किया है with the help of property, once again आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। Next, next question, if A and B are non-singular symmetric matrices such that AB is equal to BA, then prove that A inverse B inverse is a symmetric matrix. अब ये भी प्रूव अपन सिंपल प्रॉपर्टीज के बेस पे ये प्रूव करने वाले हैं। सबसे पहले दिया क्या है, ए बी ये नॉन सिंगुलर सिमेट्रिक Matrices है, तो सिमेट्रिक है तो ए ट्रांसपोज ए हो जाएगा, बी ट्रांसपोज बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट नॉन सिंगुलर है, इसी का मतलब determinant of A is not equal to zero and determinant of B is not equal to zero, ठीक है। Such that A B is equal to B A, ये भी दिया हुआ है, गिवन कंडीशन है A B is equal to B A, ठीक है। Then prove that, then prove that A inverse B inverse, A inverse B inverse is a symmetric matrix. तो सिंपल इसे अपन किस तरह से सॉल्व करना चाहिए, सबसे पहले, सबसे पहले तो जो प्रॉपर्टीज है यहाँ पे ए इनवर्स बी इनवर्स, तो इस फॉर्म में लाना पड़ेगा, तो इस फॉर्म में मुझे लाना पड़ेगा, तो किस तरह से लाऊंगा मैं, देखिए A B is equal to B A दिया है, तो सिंपल मैं इसी को लिख सकता हूं ए इनवर्स बी। हाँ, अब देखिए अपन रिवर्सल लॉ लगाते हैं, reversal law that is A B is equal to A B whole inverse क्या होता है, बी इनवर्स ए इनवर्स। तो simple A inverse B inverse को मैं लिख सकता हूं B A whole inverse, B A whole inverse, इस तरह से मैं लिख सकता हूं बी ए होल इनवर्स। अब देखिए इसके बाद अगर मैं ट्रांसपोज लेता हूं दोनों side, that is A inverse B inverse उसका होल ट्रांसपोज और बी ए इनवर्स इसका भी होल ट्रांसपोज लूंगा, because symmetric है, अगर ये मुझे प्रूव करना है तो ट्रांसपोज के साथ ही मुझे प्रूव करना पड़ेगा, because इसका ट्रांसपोज is equal to यही अगर मैट्रिक्स आता है तो मैं यही बोलूंगा कि ये सिमेट्रिक है, इसलिए मैं ये ट्रांसपोज ले रहा हूं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बी ए है और B A is equal to A B ये है, तो इसलिए मैं लिखूंगा ए इनवर्स बी इनवर्स उसका ट्रांसपोज is equal to, यहाँ पे A B sorry B A की जगह मैं ए बी लिख सकता हूं, तो A B inverse whole inverse इसका ट्रांसपोज।
ठीक है, अब देखिए यहाँ पे A B, A B whole inverse, reversal law property, that is B inverse A inverse इसका ट्रांसपोज, ठीक है, बी इनवर्स ए इनवर्स इसका ट्रांसपोज, ठीक है। अब ए इनवर्स बी इनवर्स इसका ट्रांसपोज अगर है तो मैं यहाँ पे ट्रांसपोज लॉ के अकॉर्डिंगली, ट्रांसपोज लॉ के अकॉर्डिंगली क्या आएगा, reversal, that is A inverse इसका ट्रांसपोज और बी इनवर्स इसका ट्रांसपोज, ठीक है। तो अब देखिए सिंपल, हम्म, नहीं ये अपन गलत वे से जा रहे हैं, एक स्टेप गलत हो गई तो फिर आंसर ही गलत आ जाएगा। देखिए सबसे पहले तो ये भी स्टेप के पहले अपन, सॉरी क्या कर दिया, हाँ सबसे बेस्ट तो ये रहेगा कि ये मैं चेंज कर दूं। सबसे पहले ये जो ए बी है इसको सबसे पहले मैं ट्रांसपोज ले लूं और उसके बाद में इनवर्स, और उसके बाद में इनवर्स, ठीक है। तो अब देखिए ट्रांसपोज वाली प्रॉपर्टी अपन अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, बी ट्रांसपोज और ए ट्रांसपोज और उसके बाद इनवर्स, ठीक है। तो बी ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, बी ट्रांसपोज चेक कीजिए आप, दोनों सिमेट्रिक मैट्रिक्स दिया हुआ है तो बी ट्रांसपोज बी रहेगा, ए ट्रांसपोज भी ई, ठीक है। ये ट्रांसपोज है तो ये आ जाएगा बी ए और इसका ये होल इनवर्स, ठीक है। अब इनवर्स मीन्स रिवर्सल लॉ अपन यूज करेंगे, that is A inverse और B inverse. Left hand side में आप चेक कीजिए वही है, that is A inverse B inverse उसका transpose, A inverse B inverse उसका ट्रांसपोज, ठीक है। अभी अगर आप चेक करेंगे कोई भी मैट्रिक्स उसका transpose is equal to that matrix अगर आ रहा है, that matrix आ रहा है, तो अपन सिंपल यही बोलते हैं कि ये जो मैट्रिक्स है ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और सिमेट्रिक मैट्रिक्स की यही प्रॉपर्टी होती है और प्रूव भी शायद अपने को यही करना है, that is A inverse B inverse is a symmetric matrix. Therefore यहाँ पे लिखेंगे अपन A inverse B inverse is symmetric matrix, is symmetric matrix. Okay, चलिए तो होप सो ये आपको प्रॉब्लम समझ में आ रहा होगा और जितने भी क्वेश्चंस अभी सॉल्व कर चुके हैं अपन on the basis of property आप सभी को समझ में आए होंगे और ठीक इसी वे से अपन प्रॉपर्टीज के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, चलिए तो आज के लिए इतना ही पढ़ते हैं, बाकी नेक्स्ट टॉपिक अपन कल की क्लास में कवर करेंगे। ओके, चलिए थैंक यू क्लास।